जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता आप सब खुश होंगे और आपकी खुशी में शामिल मैं आपका साथी, आपका दोस्त, आपका मेंटर सोनू कुमार आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म teachers adda two four seven. प्यारे दोस्तों, मैं और मेरी टीम दिन रात यानी ट्वेंटी फोर सेवन एफर्ट करे कि आपके लिए वो बेहतरीन कंटेंट तैयार किया जाए जिससे इसी साल इसी एफर्ट में और कम से कम एफर्ट में आपको सफलता मिले। तो प्यारे दोस्तों, इसी मुहिम में एक और नया अध्याय जोड़ने के लिए एक और नए सेशन के साथ मैं आप सबका तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम चाहेंगे कि इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से देश के हर उस बच्चे तक शिक्षा पहुंचाई जाए जहां तक अभी तक नहीं पहुंची है, और इस मुहिम में आप हमारा साथ दें तो सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। फटाफट से एक बार सेशन को लाइक शेयर कर दें और welcome to Adda two four seven. प्यारे दोस्तों, आपका अपना प्लेटफॉर्म है, चलिए इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करें। अड्डा टू फोर सेवन एप्लीकेशन के माध्यम से हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं पेड कोर्सेज, टेस्ट सीरीज और ई बुक। साथ में कुछ फ्री कंटेंट भी हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, जैसे आपका यहां से आप देख रहे हो करंट अफेयर हो गया, जॉब अलर्ट हो गया आपका, या डेली क्विज हो गया, या इस तरीके से जो आपके एग्जाम के लिए जरूरी है कुछ चीजें आपको फ्री और कुछ बहुत ज्यादा जरूरी है वो चीजें आपको पेड अवेलेबल कराई जा रही है। कम से कम कॉस्ट में आपको बेहतरीन से बेहतरीन क्वालिटी कंटेंट दिया जा रहा है। तो प्यारे दोस्तों, चलते हैं आगे, और आगे चलने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। आपका अपना प्लेटफॉर्म है, आपका अपना मैं कहूं कि एक जरिया है जिस माध्यम से आप इसी साल कम से कम एफर्ट में सफलता पा सकते हैं। तो शुरू करें आज का सेशन। सब तैयार हैं? अगर सब तैयार हैं तो एक बार फटाफट से यस सर कमेंट कर दीजिए। उधर से आप इशारा कीजिए, यहां से आज का सेशन शुरू, फटाफट से, और साथ में लाइक बटन दबा दीजिए जल्दी से जल्दी। Yes, very good evening to one and all. क्या हालचाल है? सब बढ़िया? तो कैसा है आज आपका मूड? पढ़ने का मूड है, एकदम बेहतरीन मूड है? तो फटाफट से आज का हालचाल कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तब के लिए अब आपका पहला क्वेश्चन आपके सामने, ऑन रिफ्लेक्शन। तो रिफ्लेक्शन जब भी आपको चाहिए तो आपको चाहिए ओपेक सरफेस, एक अपारदर्शी माध्यम चाहिए। ओपेक सरफेस आपका प्लेन हो सकता है, कॉनकेव, कॉन्वेक्स। जैसे एक एग्जांपल लेके चलता हूं मैं, ये मान लीजिए, तो इस साइड वाला जो सरफेस है ये आपका कौन सा सरफेस है? कॉन्वेक्स उत्तल सरफेस है। और इस साइड वाला जो सरफेस है वो आपका कॉनकेव है। और ये सरफेस आपका कैसा हो गया? Plane surface. तो यहां से आप देख रहे हो, तो on reflection from a convex surface, यानी कि इस टाइप के सरफेस की बात करें, जैसे मान लीजिए ये है, ये लाइट आई यहां से रिफ्लेक्ट हो गई इधर, ये इंसिडेंट इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो गई, क्योंकि कॉन्वेक्स सरफेस आपके पास अगर रिफ्लेक्शन की बात की जा रही है तो कॉन्वेक्स मिरर आपका कौन सा रहता है? डाइवर्जिंग रहता है, diverging. The path followed by the light is that for which time taken is. अब जो लाइट रास्ता तय करे उसके लिए टाइम टेकन क्या होगा? कम से कम, ज्यादा से ज्यादा, या फिर आपके पास क्या होगा, ना सबसे कम ना सबसे ज्यादा, या इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। फटाफट से एक बार कमेंट बॉक्स में अपने लेवल पे आप आंसर कर दीजिए, ए बी सी या डी, फिर आगे इसका सही आंसर बता के हम आगे बढ़ रहे हैं। ये आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। फटाफट से एक बार आप कमेंट कर दें, लाइट कैसा रास्ता लेगी जिसमें टाइम कम से कम लगे, टाइम ज्यादा से ज्यादा लगे, या ना सबसे कम ना सबसे ज्यादा, कैसा रास्ता लेगी। अगर फर्मेट के कंसेप्ट के अकॉर्डिंग भी चलोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। फर्मेट थ्योरी के अकॉर्डिंग चलोगे, वहां टाइम की तो चर्चा की गई है कि रास्ता ऐसा हो कि टाइम क्या लगे, कम से कम, ज्यादा से ज्यादा, या सबसे कम या सबसे ज्यादा। फटाफट से आंसर करें। यस, नहीं, टाइम मिनिमम नहीं होगा, या कंडीशन आपको कौन सी दी गई है, कॉन्वेक्स सरफेस की दी गई है, ये डाइवर्जिंग सरफेस की बात की जा रही है। यहां पे आपका टाइम क्या रहेगा, मैक्सिमम। टाइम क्या रहेगा आपका, मैक्सिमम। नेक्स्ट देखिए आप अगला question, if the medium is same on the either side of an optical system then, तो एक बार इसका डायग्राम से पहले क्लियर कर लो यहां से, उसके बाद इसको एक्सप्लेन करते हैं। ये देखिए, इसके जो लेफ्ट साइड में है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो आप न्यू वन और राइट में है उसका मान लो न्यू टू। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो न्यू वन और राइट साइड में है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो आप न्यू टू। तो अब यहां से आपको देखना है कि if the refractive index in front यानी कि आपका इस साइड का फ्रंट नोडल का, एंड बिहाइंड यानी कि इस साइड की बात कर रहा है, behind the lens is same, then तो क्या होगा, जो नोडल पॉइंट आपके, ये वाले नोडल पॉइंट आपके पास, नोडल पॉइंट आपके पास, तो यहां से अब आपको बताना क्या होगा। पहले आपने कंडीशन समझ ली, अब आंसर बताओ कि if the medium is same on either side, medium से का मतलब है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, सेम है। ऑप्टिकल सिस्टम यानी कि आपका दिया गया है लेंस, then क्या होगा आपके पास, नोडल पॉइंट एन वन और एन टू क्या करेंगे शालिनी, इसके लिए आपको बेसिक फॉर्मेट प्रिंसिपल पहले पढ़ना पड़ेगा, बेसिक पढ़ना पड़ेगा। अब आपके डायरेक्ट वो नहीं है कि आपका रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन सिर्फ वहीं तक लिमिटेड नहीं है, इन क्वेश्चंस का लेवल पीजीटी लेवल है। तो आपने पहले पढ़ रखा, जिन्होंने पहले पढ़ रखा तुरंत आंसर कर दिया, ग्रेजुएशन का है, ठीक है। चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। The medium is same on either side of optical system, then क्या होगा, नोडल पॉइंट कोइंसाइड करेंगे, कोइंसाइड करेंगे कहां पे आपके पास, ऑप्टिकल सेंटर पे कोइंसाइड करेंगे या फिर प्रिंसिपल पॉइंट पे कोइंसाइड करेंगे, फोकल पॉइंट पे कोइंसाइड करेंगे, या nodal point are at infinity, infinity पे नहीं है। तो जल्दी से जल्दी एक बार इसको आप आंसर करें, क्या होगा इसका सही आंसर, क्या होगा इसका सही आंसर, फटाफट से आंसर करें। ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, जितना जल्दी पॉसिबल हो आप आंसर कर दीजिए। Nodal point will meet on, कहां मीट करेंगे? Yes Megha, nodal point meet at the focal point, meet at the focal point, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट आपके पास, अगला पार्ट आपके पास, अगला पार्ट आप देखो, डिस्पर्सिव पावर ओमेगा आपके पास क्या होता है। आज ही आपने देखा एंगुलर डिस्पर्जन यानी कि del V deviation V deviation R divided by आपके पास सेंट्रल डेविएशन न्यू, ये आपके पास सबसे ज्यादा डेविएशन वॉयलेट के लिए, सबसे कम रेड के लिए, सेंट्रल की अगर बात करें हम या मीन की बात करें तो वो येलो के लिए। तो ये होगा आपका ओमेगा का फॉर्मूला, एक basic formula. The dispersive power of prism के लिए लिया था हमने, of lens in achromatic combination. एक होता है आपका डिस्पर्जन विदाउट डेविएशन, एक होता है deviation without dispersion, deviation without dispersion आपके पास। नेक्स्ट आपके पास है the focal length of the convex lens, sorry concave lens is fifteen centimetre. तो ये चीज तो क्लियर है आपके, एफ की वैल्यू क्या लेके चलेंगे आप, नेगेटिव। एफ की वैल्यू आप क्या लेके चलेंगे, नेगेटिव। तो अब आपको बताना है कि आपका जो आंसर होगा यहां से, the focal length of other lens will be, यानी कि एफ वन एफ टू। तो क्या मैं ये लिख सकता हूं omega one by omega two F one by F two. क्या वैल्यू दे रखी है मुझे, मुझे इनका रेशियो दे रखा है फाइव रेशियो थ्री, और आपके पास दे रखा है the focal length of concave lens, आपके पास कॉन्केव लेंस की जो फोकल लेंथ आपके पास ये दे रखी है माइनस फिफ्टीन, फिफ्टीन था ये कॉन्केव है इसलिए माइनस कर दिया। This implies आपके पास क्या हो जाएगा, एफ वन की value minus seventeen seventy five divided by three, तो ये आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो ये दो तो आपके आंसर क्या हो गई, गलत हो गई। ये दो तो आपके पास आंसर क्या हो गई, गलत हो गई आपके पास। अब आपको देखना है कि लेंस कौन सा लेके चलोगे आप, कॉन्केव लेंस कॉन्वेक्स लेंस आपके पास, कॉन्केव लेंस या कॉन्वेक्स लेंस आपके पास। तो ये वैल्यू किस में आएगी आपकी, वैल्यू आएगी सर नेगेटिव में। आंसर क्या लेके चलेंगे, कॉन्केव लेके चलेंगे, आंसर होगा आपके पास डी। क्लियर हुआ? तो ये देखो इनके बेसिक्स आपको पढ़ने जरूरी है, और इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं कि जो पेड कोर्स था उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। आज जैसे आप ये क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, कल को जब आपका ये थ्योरी करवाया जाएगा तुरंत प्रभाव से आपको पता चल जाएगा सर इसका आंसर ये होगा। यस बिल्कुल, इसका आंसर क्या होगा आपका डी। अगला क्वेश्चन देखिए, the eye piece by using two lenses. देखो आपके पास क्या होता है लेंस के केस में, लेंस की दो तरीके की एब्रेशन होती है, दो तरीके की एब्रेशन होती है। एब्रेशन स्पेलिंग क्या होगी? ए सेकेंड, एब्रेशन के बजाय आप डिफेक्ट भी मान सकते हैं। A double B sorry A B E double R A T I O N, aberration. एक होती है आपके पास स्फेरिकल और एक होती है आपकी क्रोमेटिक। क्यों होगी आपके पास क्रोमेटिक में? जैसे मैं एग्जांपल लेके चल रहा हूं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट के लिए क्या है? मैक्सिमम। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपके पास रेड के लिए क्या है? मिनिमम। तो डेविएशन भी तो दोनों के लिए डिफरेंट होगा, डेविएशन भी तो दोनों के लिए डिफरेंट होगा। तो अगर आप एक लेंस के बजाय दो लेंस यूज करते हो तो प्रॉपर आप फोकस कर पाओगे, यानी आप दोनों तरीके के डिफेक्ट को रिमूव कर सकते हो। Effective focal length always, power always. पहले तो ये डिफेक्ट आप दूर करो, एब्रेशन are removed, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। यस my dear friends, ये आपका आंसर हो जाएगा। दोनों टाइप के डिफेक्ट आपके दूर हो जाएंगे, दोनों टाइप के डिफेक्ट आपके दूर हो जाएंगे। क्लियर है? नेक्स्ट आपके पास रिजोल्विंग पावर, तो ये मैंने लास्ट क्लास में भी करवाया था, one point two two lambda by D. अब ये आप सोल्व करके देखो, अब एक बार मुझे सोल्व करके आंसर जरूर बता दो। एक आदमी आप कैलकुलेशन कर लो जिससे आपका कॉन्फिडेंस आएगा, आपको और अच्छा फील होगा और अच्छे तरीके से आप आंसर कर पाओगे। आप एक क्वेश्चन का यहां सोल्व करके देख लो, आप एक क्वेश्चन सोल्व करके देख लो, कॉन्फिडेंस अपने आप आएगा। आपने फटाफट से एक बार आंसर करो। इसका फॉर्मूला आपको दे दिया गया है, फॉर्मूला आपको बता दिया गया है, अब बारी आपकी है, कितना अच्छा आप इसे सोल्व करते हैं वो बारी आपकी है। सोल्व करके बताओ भाई। यहाँ पे वैल्यू क्या दे रखी है? वैल्यू आपको दे रखी है वन इंच, वन इंच। फटाफट से आंसर करें।
इसकी कैलकुलेशन कर लोगे हाँ या ना? फॉर्मूला है, डायरेक्ट आपको वैल्यू पुट करनी है। Resolution power is equal to आपके पास यहां से अगर आप बात करें टेलीस्कोप की one point two two multiply by आपके पास वेवलेंथ कितना है छह हज़ार एंगस्ट्राम, एंगस्ट्राम यानी कि दस की पावर माइनस दस, और ये आपके दे रखा है वन इंच, वन इंच। अब आपको पहले ये जानना है कि वन इंच के अंदर वन इंच को अगर मीटर में कन्वर्ट करोगे तो कैसे करोगे, वन इंच को मीटर में कन्वर्ट करोगे तो कैसे करोगे? आप जानते हैं एक मीटर बराबर होता है लगभग तीन पॉइंट तीन फीट, और एक फीट में होते हैं आपके पास बारह, बारह तीय छत्तीस और बारह तीय छत्तीस आपके पास लगभग आप मान ले क्या यहां से कितना हो जाएगा एक मीटर में कितना इंच, चालीस के आसपास अगर मैं लेके चलता हूं आंसर क्या आ जाएगा एक बटा चालीस, आंसर क्या आ जाएगा एक बटा चालीस अगर करते हैं कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। अब यहां से कन्वर्ट करके आप यहां से कन्वर्ट करके यहां वैल्यू पुट करें, आपका आंसर आ जाएगा। तो फटाफट से कैलकुलेट करके बताओ मुझे, क्या ये कैलकुलेशन सही है, क्या आपका आंसर सही है, और सही आंसर क्या होगा, ए बी सी या डी, ए बी सी या D. Pooja very good evening, good evening one and all. फटाफट से आंसर बताओ, फटाफट से इंच का कन्वर्जन करके मुझे बताओ। सर इससे multiply, okay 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 ठीक है। तो ये आप कर सकते हैं one point two two Six thousand ten raise to power minus ten into आपके पास two point five four multiply ten raise to power minus two. यहां से आपको आंसर सोल्व करना है। इसके बाद आपकी सिर्फ मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, इसके बाद आपकी मैथमेटिकल कैलकुलेशन है जो आप कैलकुलेटर से भी करके देख सकते हो। अब दस की पावर के अकॉर्डिंग भी आप जाओगे, दस की पावर माइनस सात था आपके पास ऊपर, तो वहां से भी आप निकाल सकते हो, यहां से भी आप निकाल सकते हो। बाकी एक बार कैलकुलेशन करके जरूर देख लेना। यस, अब अगले क्वेश्चन में Young double slit experiment, coherent source आपको चाहिए इस तरीके से। कोहेरेंट सोर्स, दो अलग अलग सोर्स कभी कोहेरेंट हो नहीं सकते। मान लीजिए ये सोर्स आपके पास, तो यहां से ये जो लाइट जा रही थी आपकी, इस तरीके से लाइट जा रही थी इसमें से ऐसे, एक इधर से जा रही थी, एक इधर से, तो ये आपका एक नए सोर्स का काम कर रहा था एस वन, और ये आपका सोर्स था एस टू, इस तरीके से ये लाइट आपकी जा रही थी। तो यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में आपसे कहा गया है कि सेंट्रल फ्रिंज जो कि मैक्सिमम हो गया आपके पास, आपने ये वाला डायग्राम तो पढ़ा होगा ना, ये इस तरीके से कम होगी, सेंट्रल फ्रिंज की इंटेंसिटी आपके पास क्या रहेगी, maximum is I when one of the slit is closed. अगर इसको हम क्लोज कर देंगे तो ये एक ही रहेगी आपके पास, और ये तो एग्जैक्टली वही होगी जो सिंगल के लिए है, यानी डायरेक्ट अगर जाएगी तो डायरेक्ट जाएगी तो सारी इंटेंसिटी जाएगी। आपका आंसर क्या हो जाएगा, I is equal to I naught, यानी आपके पास जो इंटेंसिटी है वो मैक्सिमम इंटेंसिटी के इक्वल हो जाएगी। ये आपको याद रखना, intensity equals to maximum intensity. आगे देखिए आपके पास टाइप्स ऑफ लेजर में आपका एक एग्जांपल दिया गया है, इसका एक कंडीशन, सॉरी एग्जांपल तो ये है आपके पास पल्स लेजर, एक होता है आपके पास कॉन्टिन्यूअस लेजर और एक आपका पल्स लेजर। तो अगर यहां से बात करें, यहां से ये पल्स लेजर का दिया गया है, या लेजर पल्स और लेजर एनर्जी के बीच रिलेशन दिया गया है, तो इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है, जैसे यहां से भी आप देख सकते हो कौन सा एग्जाम्पल है जो आपका पल्स लेजर का एग्जाम्पल है।
जो आपका पल्स लेजर का एग्जाम्पल है। फटाफट से आंसर करें तो आपका आंसर होगा sir ruby laser is an example of pulse laser. ये इसका डायग्राम दे रखा है। आगे देखिए आपके पास the essential condition किसके लिए, ये होगा फ्राउनहोफर डायफ्रैक्शन आपके पास। देखिए डिफ्रैक्शन आपका वेव नेचर तो शो करेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन इसमें क्या कह रहा है कि कौन सी कंडीशन होना जरूरी है। Is that the incident wavefront must be plane, incident wavefront spherical होना जरूरी है, या फिर दोनों हो सकते हैं आपका, या ऑल ऑफ the above आपके पास। अच्छा क्वेश्चन आपके पास। और देखिए आपको optics के ही क्वेश्चन इस वजह से करवा रहा हूं, अभी रे optics आपका चल रहा है, इसके जस्ट बाद आपका वेव optics आना है, तो आपके माइंड में ये रहे कि कैसे कैसे क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं, ये आपके माइंड में चलना चाहिए। और जब इनकी कंसेप्ट आपको करवाए जाएंगे तो बड़ी आसानी से ये सारे क्वेश्चंस आपके सोल्व होते दिखेंगे। तो wavefront must be plane, wavefront कैसा चाहिए आपको? प्लेन चाहिए। ये आपका कैसा होना चाहिए? प्लेन होना चाहिए। साथ साथ सही या गलत कुछ तो आंसर करते रहा करो। For a given pair of spectral lines, ठीक है, रिजॉल्विंग पावर, रिजॉल्विंग पावर होता है दो के बीच डिफरेंस। जैसे मान लीजिए spectrum V I B G Y O R, तो रेड और ऑरेंज के बीच का जो डिफरेंस दिखाना है ये उसकी रिजॉल्विंग पावर होगी। For given pair of spectral lines resolving power of prism किस चीज पे डिपेंड करेगी? रिजॉल्विंग पावर ऑफ प्रिज्म किस पे डिपेंड करेगी? फटाफट से आंसर करें, किस पे डिपेंड करेगी? Only the base length of prism नहीं, मटेरियल या दोनों पे, तो इस पे तो नहीं करेगी। The refracting angle of prism इस पे भी नहीं करेगी। इन दो में से आपको देखना है। आंसर क्या रहेगा आपका? Only the material of prism. किस पे डिपेंड करेगा आपका? सिर्फ और सिर्फ मटेरियल पे डिपेंड करेगा, बेस लेंथ पे नहीं। अगला क्वेश्चन आपके पास, a beam of light strike on a glass plate, angle of incidence आपके पास, एंगल ऑफ इंसिडेंस आपके पास कितना दे रखा है? Sixty degree. The reflected ray beam is completely polarise, यानी पोलराइजेशन की अगर बात करें तो आपके पास क्या हो जाएगा, ये एंगल ऑफ पोलराइजेशन।
Clear है? ठीक है। तो आपको पास the refractive index of the refractive index of glass क्या होगा, यानी आपको निकालना क्या है, न्यू। तो न्यू किसके बराबर है सर? टेन I P के बराबर है। और I P की वैल्यू एंगल कितना दे रखा आपको, sixty degree. This implies mu is equal to tan sixty. निकाल लोगे आंसर टेन सिक्सटी। चलिए आगे बढ़ते। अगला पार्ट है Nicol prism is based on the principle of, क्या बात है, निकोल प्रिज्म या क्वार्ट्ज क्रिस्टल, ये आपके ऐसे टॉपिक हैं जिससे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से क्वेश्चन आता है, दोनों में से एक से जरूर आपको रहेगा। तो फटाफट से मुझे बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। Nicol prism is based on, फटाफट से आंसर करें। देखो आपने डबल प्रिज्म का कंसेप्ट पढ़ा होगा, डबल प्रिज्म वाला, तो अब तो इतना हिंट देने के बाद तो आपको सोल्व कर लेना चाहिए था। Your answer will be double refraction पे बेस्ड हो गई। अगला क्वेश्चन आपके पास, अगला क्वेश्चन आपके पास, a double refracting crystal, double refracting crystal यानी कि आपका Nicol prism. Optic axis is a direction along with along with a plane polarized beam does not suffer deviation. A beam suffered, एक सेकेंड, does पहला क्या दे रखा है, अच्छा, any beam of light does not suffer any deviation, double fraction does not take place, sorry double refraction होगा, इसने पूरा टाइप नहीं किया, double refraction, double refraction does not take place. और आपके पास दे रखा है ordinary and extraordinary rays, ordinary and extraordinary rays आपके पास extraordinary rays undergoes maximum deviation.
आंसर क्या होगा इसका? निकोल प्रिज्म की अगर बात करें तो हम एनी बीम ऑफ लाइट या फिर a plane polarised light, answer होगा a plane polarised beam does not suffer any deviation. Polarise unpolarise का केस अलग होगा, पोलराइजेशन का अलग। पोलराइजेशन के लिए जिन क्रिस्टल्स का यूज करते हैं उनमें से आपका एक क्वार्ट्ज क्रिस्टल, निकोल प्रिज्म आपका एग्जाम्पल है, ठीक है। ये आपके पास बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चन, और मैं कहता हूं कि वास्तव में ये एक सिंगल क्वेश्चन था आपका, जो चाहे वो नेट के एग्जाम में पूछ ले, चाहे आपसे वो इन एग्जाम्स में पूछ ले। देखिए यहां से the optical rotation produce by the length, आपके पास एक दे रखा है एल, साथ में दे रखा है पांच परसेंट, ठीक है, जो दे रखा है उसको निकाल लो, और थीटा दे रखा है आपको ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। उसके बाद दे रखा है length of ten percent of solution, यानी कि फाइव परसेंट की जगह अगली उसमें क्या करना, ten percent of the solution optic rotation, तो यहां आपको थीटा क्या यूज करना है, थर्टी फाइव डिग्री। तो अब आपको रिलेशन निकालना है, अब आपको रिलेशन निकालना है। एस क्या होगा आपके पास, ये आपके पास अगर यहां से मैं देखता हूं एल सी आपके पास रहेगा, यहां से अगर मैं बात करता हूं, देखिए टेन थीटा आपके पास ट्वेंटी अगर आप लेके चल रहे हो तो एल मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा आपका फाइव, और नीचे क्या दे रखा है आपको टेन थीटा अगर आप लेके चल रहे हो थर्टी फाइव तो आपका कितना हो जाएगा एल इंटू टेन, यहां से एल इंटू टेन आपके पास, या एल डैश आप इसको लेके चलें। अब यहां से सोल्व करके देखें एक बार, ये आपके पास इधर कितना है चालीस और इधर कितना है पैंतीस। इसको कर दें हम पांच आठ चालीस और पांच सात पैंतीस, तो यहां से आपके पास this implies ये एल डैश मैं इधर लेके आऊंगा, ये हो जाएगा सेवन बाई एट, ये आपका एल डैश इधर आएगा सेवन बाई एट, ये इधर चला जाएगा एल। सात बटा आठ आपके पास किसके बराबर होगा, इनमें से क्या होगा आंसर? देखो ये तो आपका आएगा नहीं, ये आपका नहीं आएगा, इन दो में से देखो कैलकुलेशन करके सात बटा आठ जीरो पॉइंट जीरो तो नहीं आएगा मेरे हिसाब से, तो आंसर आपका ए रहेगा। कैलकुलेशन यहां से देख लो, यस आंसर क्या रहेगा आपके पास, ए रहेगा। आंसर क्या रहेगा, ए। देखो कई बार क्या होता है कि हमें फॉर्मूले याद नहीं होते हैं, तो कोशिश किया करो रिलेशन बनाने की। अब यहां से बताता हूं, ऊपर वाली लाइन में ये दिया है, नीचे वाली में ये दिया है, बस वैसे ही आपको सोल्व करना है, वैसे ही आपको सोल्व करना है। क्लियर है? नेक्स्ट आप देखो the phenomena of superposition. Superposition यानी कि इंटरफेरेंस, सुपरपोजिशन मतलब इंटरफेरेंस, और इंटरफेरेंस मतलब कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ऊर्जा टोटल एनर्जी कांस्टेंट रहेगी, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी आपके पास, एनर्जी कंजर्वेशन। देखो आप यहां से एनर्जी कंजर्वेशन आपके पास होगा तो क्या होगा, जैसे मान लीजिए आपके पास ये पहली वेव, ये दूसरी वेव, ये इसकी रिजल्टेंट वेव आ गई आपके पास, सुपरपोजिशन से आपके आ गई, तो टोटल एनर्जी तो कांस्टेंट रहेगी, लेकिन अब ये एनर्जी, इनकी एनर्जी इसके अंदर चली गई है, तो एनर्जी will be redistributed, लेकिन will based on conservation of energy. नहीं, हर जगह एक समान नहीं होगी भाई, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी होता है इंटरफेरेंस में, टोटल एनर्जी नहीं कह रहा है, रिमेन्स यूनिफॉर्म एवरीवेयर। क्या सब वेव के लिए एनर्जी एक समान थोड़ी ना आ जाएगी? इंटेंसिटी क्या होता है आपके पास, energy per unit area per unit time, और इंटेंसिटी किस पे डिपेंड करेगा, एम्पलीट्यूड स्क्वायर पे, तो सबके लिए बराबर थोड़े ना आ जाएगा। आंसर डी ना लेके आंसर क्या लेंगे कि total energy will be remains conserved but energy will be redistributed. Clear हुआ सबको? सबको ये बात समझ आई, हाँ या ना? क्लियर हो गया सबको, यस और नो?
तो ये था आपका, कल आपने दो हज़ार नौ का किया था, आज दो हज़ार ग्यारह का आपने कंप्लीट कर लिया है। सिमिलरली आपका हर एक सेशन में एक एक पेपर हम लाते रहेंगे। अब वो रैंडम रहेगा, पहले आपको इन्फॉर्मेशन नहीं होगी कौन सा आएगा, रैंडमली एक एक पेपर हम लाते रहेंगे। अब जैसे optics चल रहा है वैसे ही आपका हीट चलेगा, वैसे ही आपका बाकी जो इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म या आपके जो भी पार्ट है, इसी तरीके से एक एक पार्ट उठा के रोजाना हम लगभग आधे घंटे का सेशन रखेंगे। ठीक है, क्लियर हो गया सबको? ठीक है, तो भाई आज इस सेशन में हम इतना ही रखते हैं। कोशिश कीजिए इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा उन बच्चों तक पहुंचाएं जो तैयारी कर रहे हैं किसी भी पीजीटी एग्जाम की। असल ये हर एक एग्जाम का उठाएंगे। अभी जैसे आप अपने पास पीजीटी वाला नजदीक है यूपी पीजीटी, इसका उठा रहे हैं। जैसे इसके क्वेश्चन कंप्लीट झारखंड पीजीटी उठा लेंगे, उसकी कंप्लीट एनवीएस पीजीटी उठा लेंगे। तो इस तरीके से वन बाय वन आपके सारे पेपर आ जाएंगे। लास्ट में सारे आपस में देखोगे कि सिमिलर ही आ रहे हैं हर जगह। चलिए इस सेशन में हम रखते हैं इतना ही। जय हिंद, जय भारत।